दोस्तों आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों जब कोई ladki किसी लड़के से सच्चा प्यार करती है तो वह अपने रिश्ते को किसी से भी नहीं छुपाती, लेकिन कुछ ladkiyan किसी लड़के के साथ लव अफेयर या relationship में रहती हैं, इसके बाद भी अपने पार्टनर के बारे में किसी को कुछ ज़्यादा नहीं बताती, यहाँ तक कि लोगों के सामने अपने बॉयफ्रेंड या पार्टनर से दूरी बनाकर रखती हैं और जब कोई उसके बारे में पूछ देता है तो उसे सिर्फ अपना अच्छा फ्रेंड बताती हैं। यहाँ तक कि कुछ ladkiyan तो एक लड़के के साथ कमिटेड होने के बाद भी दूसरे लड़कों से फ्लर्ट करती हैं। तो ऐसी लड़कियों के साथ रहने वाले लड़के अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिर ladki क्या चाहती है। इतना ही नहीं, कई बार तो कुछ ladkiyan एक से ज्यादा लड़कों से फ्लर्ट करती हैं और लड़कों को अपनी ओर आकर्षित करने की कोशिश भी करती हैं। अब ऐसी स्थिति में कई लड़के उस ladki को अपनी गर्लफ्रेंड समझना शुरू कर देते हैं। चलो बताते हैं। दोस्तों यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। नंबर 1, दोस्तों जब ladki किसी लड़के के साथ कमिटेड होती है, इसके बाद भी यदि वह किसी दूसरे लड़के से फ्लर्ट करती है या वह अपने बॉयफ्रेंड से ज्यादा दूसरे लड़कों में इंटरेस्ट लेती है, किसी न किसी बहाने से दूसरे लड़कों से बात करने की या उनके नजदीक जाने की कोशिश करती है या आपसे ज्यादा दूसरे लड़कों की चिंता करती है, तो आपको समझ लेना चाहिए कि अब आपकी गर्लफ्रेंड आपके हाथ से निकल चुकी है। सेकंड नंबर, दोस्तों यदि आपकी गर्लफ्रेंड या पार्टनर आपसे ज्यादा बातें किसी दूसरे लड़के के साथ करती है, आपके साथ रहती है, तो उसका चेहरा हमेशा मुरझाया सा रहता है और जब किसी दूसरे लड़के के पास जाती है तो उसके चेहरे पर चमक आ जाती है, तो आपको समझ लेना चाहिए आपकी गर्लफ्रेंड या पार्टनर आपसे ज्यादा उसे चाहने लगी है। थर्ड नंबर, दोस्तों यदि आपकी गर्लफ्रेंड या पार्टनर देर रात तक जागती रहती है फिर भी आपसे दूर रहती है या आपके संपर्क में नहीं रहती, यहाँ तक कि अक्सर सोशल साइट पर देर तक किसी से चैट करती रहती है, देर तक फोन कॉल्स पर बिजी रहती है, इसके बावजूद भी जब आप उससे पूछते हैं तो वह ना जाने क्या क्या बहाने बना देती है, किंतु उस समय की कॉल डिटेल्स और मैसेज सब गायब मिलते हैं, तो आपको सावधान हो जाना चाहिए। फोर्थ नंबर, दोस्तों जब आपकी गर्लफ्रेंड या पत्नी आपसे अजनबियों की तरह बिहेव करने लगे, आपसे भावनात्मक और मानसिक रूप से दूर हो जाए, तो आपको समझ लेना चाहिए कि उसके दिल में आपकी कोई जगह शेष नहीं बची। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।